दारचिली की कुख्षित तैसेल के ग्रामकुल गाउं मे, एक किसान के खेत में एक दो साल का तेनदुवण वनविभाग के लगाएगे पिंजुरे में रविवार की रात्री में कैद हो गया। तेंदुआ पकड में आने के बाद सोमवार को वनविभाग की टीम तेंदुए को रेस्क्यू कर वाहन के माध्यम से इंदौर के पास चोरल के जंगलों में छोड़ने के लिए गई गौर तलब है कि गदो महा से छेतर में तेंदुए की गतिविधी देखी जा रही थी और इसके लिए वनविभाग ने दो इस्थानों पर पिंजरे लगा रखे थे सुसारी से महत 6 किलोमीटर की दूरी पर गाउं कुल गाउं में नारायर पाटीदार के खेत में लगे पिजरे में तेंदुआ पकड में आने के बाद किसानों ने इस बात की सुचनाव वनविभाग की टीम को सोमवार सुबह दी इसके बाद मौके पर वनविभाग की टीम पहुची इस बारे में कुक्छी वर पर छेत्र अधिकारी संतोस पर आसर ने बताया कि कुछ छेत्र में लगातार तेंदुए की गतिविधी नजर आ रही थी इसे लेकर काफी समय से बर्विभाग ने निसरपूर ब्लॉक में दो इस्थानों पर तेंदुए को पकड़ने के लिए पिंजरे भी लगा रखे थे रविवार की रात्री में यह तेंदुआ पिंजरे में आ गया है इसे अब रेस्क्यो करके ले जाया जा रहा है इसकी उम्र दो साल के लगभग है सूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अब रीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल होस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही है सबी सुविधाएं आइस मांस से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 पर या फिर संपर्क करें 756683551 पर हमारा पता है नैशनल होस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 पर या फिर संपर्क करें 860028859900 पर